नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं HPS TV और आपको बता दें आज साक्षी महाराज जी ने कुलदीप के गढ़ में वोट मांगे। जी हाँ, कुलदीप सिंह सेंगर जो कि इस समय जेल में है, लेकिन उनका वर्चस्व आज भी इतना ही कायम है कि उनके गढ़ में साक्षी महाराज वोट मांगने गए हैं, क्योंकि उनको पता है कि वहां से उनको जितनी मदद मिलेगी उतनी मदद कहीं से नहीं मिलेगी। जी हाँ, साक्षी महाराज आज मनोज सिंह सेंगर के साथ, जी हाँ, मनोज सिंह सेंगर जो कि कुलदीप सिंह सेंगर के सबसे छोटे भाई हैं, उनके साथ जा कर के बांगरमऊ विधानसभा का दौरा किया है और वहां पर लोगों से अपने लिए वोट मांगे हैं। और आपको बता दें, कुलदीप सिंह सेंगर की पत्नी, जी हाँ, श्रीमती संगीता सिंह सेंगर जो कि जिला पंचायत अध्यक्ष हैं, जी हाँ, उनके भी साथ जाकर के बांगरमऊ का दौरा एक बार कर चुके हैं। और संगीता सिंह सेंगर जी ने पहले ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बता दिया था कि हम साक्षी महाराज जी के साथ हैं, क्योंकि वो भी भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी हैं और भारतीय जनता पार्टी के विधायक भी हैं कुलदीप सिंह सेंगर। तो क्या इस बार समीकरण कुलदीप सिंह बांगरमऊ से कुलदीप सिंह सेंगर का ऐसा समीकरण बैठेगा कि साक्षी महाराज ही विजय बने? अगर यदि साक्षी महाराज को बांगरमऊ से ज़्यादा से ज़्यादा वोट मिलता है तो इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा अरुण शंकर शुक्ल उर्फ अन्ना महाराज को, क्योंकि अन्ना महाराज, जी हाँ, बांगरमऊ की विधानसभा कुलदीप सिंह सेंगर से पहले बदलू खां के हाथ में थी। जी हाँ, लेकिन चुनावी लहर में बदलू खां को हराकर कुलदीप सिंह सेंगर वहां से विधायक बने थे और अब वो इलाका कुलदीप सिंह सेंगर का माना जाता है। वहां पर साक्षी महाराज को यदि मदद मिलती है तो उन्नाव में उनको सांसद बनने से कोई नहीं रोक सकता है। लेकिन अरुण शंकर शुक्ल उर्फ अन्ना महाराज अब अपना प्रचार तेजी से आगे बढ़ा रहे हैं और यदि वहां पर बांगरमऊ क्षेत्र से कामयाब होते हैं अन्ना महाराज तो उनको भी जीतने से कोई नहीं रोक सकता है। अब बात यही है कि आखिर इन दोनों की लड़ाई में कौन आगे निकलेगा। अनु टंडन की बात इसलिए नहीं की जाती क्योंकि अनु टंडन का वोट जिस तरह से दिखना चाहिए था उस तरह से नहीं दिख रहा, जिस तरह से अनु टंडन का प्रचार होना चाहिए था उस तरह से नहीं हो रहा है। कहीं ना कहीं कोई कमी ज़रूर आ रही है अनु टंडन के प्रचार में या प्रसार में, कुछ भी कहें, लेकिन यदि प्रचार की बात करें तो सबसे आगे साक्षी महाराज जी का प्रचार चल रहा है। शायद एक दिन में चार चार पाँच पाँच दस दस गांव जा रहे हैं साक्षी महाराज और लगातार अपने अभियान लोगों से जुड़ रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि लोगों से जितना जुड़ते रहेंगे उतने ही वोट उन पर बरसते रहेंगे। लेकिन क्या बाकी के जो सांसद प्रत्याशी हैं वो इनसे सबक लेंगे कि हाँ, हमें भी 10 या 12 गांव पर डे जाना चाहिए? अगर वो जाते हैं तो कहीं ना कहीं फ़ायदा उनको भी मिलेगा। इन सब जानकारियों को जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ यानी HPS TV के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।